जल जीवन मिशन के तहत उत्तराखंड में जल सनरक्षन और घर घर पानी पहुंचाने की योजना पर तेजी से अमल हो रहा है प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में चाल खाल बना कर जल सनरक्षन का कार्य चल रहा है वनवे भाग भी जलजी वन मिशन के तहत चाल खाल बना कर छोटे छोटे गदेरों और प्रकृतिक स्रोतों का संरक्षन कर रहा है कई स्थानों पर वनवे भाग ने चेक डैम भी बनाए हैं ये चेक डैम एक मीटर चोड़े और गहरे बनाए जा रहे हैं जिनमें एक घन मीटर पानी हमेशा रोका रहेगा वन प्रभाग रामनगर के DFO चंदरशेखर जोशी ने बताया कि बड़े चाल खाल की लागा तीन लाख और छोटे की पचास हजार रुपए आ रही है उन्होंने कहा कि गदेरों के पानी को रीचार्ज करने के लिए पहाड़ी पर जगे जगे गढ़े खोद कर चाल खाल बनाए जा रहे हैं जिससे बरसात के दिनों में इसमें मात पानी जमा होकर भूमी में रीचार्ज हो सके तो ऐसे दस एक बीस घंड मीटर के चाल खाल होते हैं वो देखा जाता है कि किसी स्लोप में है किसी छेटर में कितनी जगह हमें उपलब्द हो रही है और इसकी कीमत लगब पचास हजार के असपास बैठती है और इससे जो है वहाँ पे लोकली जो बारिश है उस पानी हम व आ रहें ताकि ज़्यादा जल संक्षन है किया जा सके आजकल नैनी ताल जिले के ठंडे इलाके भवाली में भी नदियों और गदेरों को वन विभाक के सहयोग से रिचार्ज करने के लिए स्थानिये लोग भी आ गया रहे हैं पेड़ लगाने के साथ साथ वे नदियों और गदेरों से उपर के इलाकों में चाल खाल और खंतियां खोद रहे हैं ताकि बरसात का पानी संचै हो सके कि सारा पानी हमारा धीमे धीमे यहां से निचार्ज हो करके भूगर जल के स्तर को बढ़ाएगा जिससे हमारी सिप्रा नदी तुनर जीवित होने की सौर प्रसातम बावना है